नमस्कार दोस्तों, Bharatvarsh Nature Farms में आपका स्वागत है। मैं हूँ धन सिंह पाटिल। मैं आपको आज vermicompost के बारे में जानकारी देने वाला हूँ। कुछ महीने पहले के एक लेख में हमने केचुआ खाद के जैविक खेती में होने वाले फायदों के बारे में पढ़ा था, जिसके बाद हमने Nagpur में vermicompost इकाई शुरू कर दी थी। वर्तमान में हमारे पास 10 बेड्स वाले 5 ग्रीन नेट शेड हैं और प्रत्येक बेड में 1500 किलोग्राम गोबर की आवश्यकता होती है। Bharatvarsh Nature Farms में हमारे पास 200 देसी गाय है, जो पूरी तरह से हमारे अपने खेतों या आसपास की वन भूमि पर उपलब्ध चारा खाती हैं। इस तरह हमारे पास काफी मात्रा में गाय का गोबर उपलब्ध है। इसके अलावा हम अपनी जमीन पर उगने वाले खरपतवारों को भी इस गोबर में मिला लेते हैं, क्योंकि इससे vermicompost में बहुत से अतिरिक्त पोषक तत्व जुड़ जाते हैं। 1500 किलोग्राम गोबर वाले एक बेड में 30 किलो केचुए चाहिए होते हैं और हम vermicompost बनाने के लिए Eisenia Fetida लाल केचुए का उपयोग कर रहे हैं, क्योंकि ये केचुए पृथ्वी की ऊपरी परत में रहना पसंद करते हैं और बहुत गहराई तक नहीं जाते। इसके अलावा इनकी vermicompost रूपांतरण दर बहुत तेज होती है। बेड बनाते समय हम गाय के गोबर में लगभग 6 से 7% रॉक फॉस्फेट, जो पूरी तरह से एक प्राकृतिक पाउडर है, और नीम के पत्ते मिलाते हैं, क्योंकि इससे हमारा vermicompost न केवल नाइट्रोजन बल्कि फास्फोरस और पोटेशियम में भी भरपूर होता है। हम हर बेड पर से vermicompost की परत 3 बार एकत्र करते हैं। पहली परत लगभग 20 दिनों के समय पर एकत्र की जाती है, फिर दूसरी परत 35 दिनों के समय पर और अंतिम 50 दिनों में एकत्र की जाती है। इस तरह कुल गाय के गोबर से vermicompost बनने में तकरीबन 50 दिन का समय लगता है। इसके बाद केचुओं को फिर से गाय के गोबर के नए बिस्तर पर अगले चक्र के लिए स्थानांतरित कर दिया जाता है। वर्तमान में हमारे पास 1 टन प्रति माह vermicompost की उत्पादन क्षमता है, जिसका 50% हिस्सा हमारे अपने खेतों में खपत हो जाता है। vermicompost उत्पादन करते समय कुछ चीजों का विशेष ध्यान रखने की आवश्यकता होती है। बेड के तल पर प्लास्टिक की परत या कंक्रीट का आधार होना चाहिए, अन्यथा केंचुए जमीन की गहराई में जा सकते हैं। गाय का गोबर कम से कम 15 से 20 दिन पुराना होना चाहिए और गोबर को बेड पर डालने के एक दिन बाद केंचुओं को बेड पर छोड़ना चाहिए। बेड को सीधी धूप नहीं मिलनी चाहिए और उसके लिए हम बेड को छायादार स्थान पर बना सकते हैं और फिर बेड को कपास की बोरियों या चावल की भूसी से ढक सकते हैं। आपको बिस्तर में नमी सुनिश्चित करनी चाहिए और उसके लिए हम मौसम के आधार पर 2 से 3 दिनों में एक बार पानी छिड़क सकते हैं। जब आप तैयार vermicompost की परत इकट्ठा करते हैं तो इसे 2 से 3 दिनों तक सूखने देना चाहिए ताकि नमी की मात्रा लगभग 20% तक कम हो जाए और फिर इसे एक समान आकार का अंतिम उत्पाद प्राप्त करने के लिए 2 मिमी जाली में से छानना चाहिए। केचुओं को कीड़ों, चूहों, पक्षियों या सांपों से बचाना चाहिए।
केंचुए बहुत तेजी से बढ़ते हैं और 80 से 90 दिनों में लगभग दोगुने हो जाते हैं। इसलिए हमें उन्हें हर चक्र में अधिक बिस्तरों तक फैलाना होता है, क्योंकि गाय का गोबर उनके लिए भोजन का काम करता है और vermicompost उनका उत्सर्जन है। vermicompost के अलावा हमें वर्मी बेड से वर्मीवाश भी मिलता है, जिसे वर्मी बेड से अतिरिक्त पानी के रूप में एकत्र किया जाता है। वर्मीवाश एक प्राकृतिक उर्वरक तरल है और यह पोषक तत्वों, सूक्ष्म पोषक तत्वों और एंजाइमों में बहुत समृद्ध होता है। इसलिए इसे सभी प्रकार के पौधों में एक जैविक स्प्रे के रूप में प्रयोग किया जाता है। Nagpur या विदर्भ के किसान भाई, माली या ग्राहक vermicompost और वर्मीवाश की आवश्यकता के लिए हमसे मोबाइल क्रमांक आठ छह शून्य तीन दो एक चार दो एक चार पर संपर्क कर सकते हैं। यदि कोई किसान भाई अपने पास vermicompost बनाने की रुचि रखता है तो वह vermicompost उत्पादन को देखने और सीखने के लिए हमारे फार्म पर आ सकता है तथा हम उनके लिए केंचुए भी उपलब्ध करा सकते हैं।